मुरली अमरित की धारा है धारा जो देती दुखों से किनारा मुरली अमर्त की धारा है धारा जो देती दुखों से किनारा पूले जीवन में हो जाए है शिव बाबा मुरली में समझाए अज की तारिक है तीस तीन दो जर चोवीस के बाबा के सकार महावाक्य है मीठे बच्ची प्रांदान देने वाला बाप है वह नौलज ऐसी देते हैं जिस से प्रांदान मिल जाता है ऐसे प्रांदान देने वाले बाप को प्यार से याद करो बाबा ने प्रेशन पूछा किस अधार पर 21 जर्मों तक तुम्हारे सब भंडारे भरपूर रहते हैं बाबा ने उपतर दिया संगम युग पर तुम बच्चों को जो नौलज मिलती है यह सौर्स आफ इंकम है इस पढ़ाई के अधार से सब भंडारे भरपूर हो जाते हैं इस पढ़ाई से 21 जर्मों की खुशी मिल जाती है ऐसे कोई चीज नहीं जिसके प्राति की इच्छा रहे बाबा नौलज का दान ऐसा देते हैं जिस से आत्मा क्या से क्या बन जाती है ओम शान्ति भगवानु बाज साली गराम समझते हैं शेप बाबा हमको पढ़ाने आते हैं बच्चे जानते हैं वहीं सृष्टी के अध्दी मद्यांत को जानते हैं बच्चों को अब कोई नई बात नहीं लगती समझ में आ गया है मनुश्य तो सब भूले हुए हैं जिसने पढ़ाया उनके बदले पहले नंबर में पढ़ने वाले का नाम डाल दिया है तुमको पढ़ते पढ़ते ये बात सिद्ध करनी है भारत के शास्त्रों की ही बात है और धर्म के शास्त्रों की नहीं भूल ही भारत के शास्त्रों की है तुम्हारे सिवाए यह बात और कोई सिद्ध नहीं कर सकता बच्चे जानते हैं यह अनादी ड्रामा है फिर भी रिपीट होगा तुम मनुश्य मातर को सुधाने का पुर्शाद करते हो मनुश्य जब सुधरते हैं तो दुनिया ही सुधर जाती है सात्यूग है सुधरी हुई नई दुनिया और कल्यूग है अनसुधरी हुई पुरानी यह भी तुम बच्चे अच्छी रिती समझते हो और धारन कर समझाने लाइक भी बनते हो इसमें बड़ी रिफाइननेस चाहिए। अरिय अर्थात देवी देप्ता बनना है। सोतो सत्यूग में ही होंगे। वह सब सुध्रे हुए थे। अब अनसुध्रे ले उनकी पुजा करते हैं। यह किसकी गुद्धी में नहीं आता कि हम उनको क्यूं सुध्रे ले कहते हैं। है सब मनुश्य जो सुध्रेले आरिय थे, वही सब अन सुध्रेले बने हैं, आरिय और अन आरिय वक्की बह जो आरिय समाज है, वह मठपन्त है, यह सब जाड से क्लियर समझ सकते हैं, यह है मनुश्य स्रिष्टी का जाड, इसकी आयू पांच या वर्ष है, इसका नाम कलब लिख्ष है, प्रन्तु कलब लिख्ष अक्षर से मनुश्य की बुद्धी में जाड नहीं आता है, तुमको जाड के रूप में समझाया है, वह कह देते कलब लाखों वर्ष का है, बाप कहते पांच या वर्ष का है, और कोई कितनी आयू सनाते, कोई कितनी, पूरा समझाने वाला कोई है नहीं, आपस में कितना शास्तरवाद करते हैं, तुम्हारी तो यह रूरिहान है, तुम सेमिनार करते हो, इसको रूरिहान कहा जाता है, प्रेशन उत्तर समझने के लिए भी करते हैं, बाबा, जो कुछ तुमको सुनाते हैं, उस से ही टॉपिक निकाल तुम सुनाते हो, वो लोग क्या सुनाते हैं, यह भी तुम जाकर सुनो, फिर आकर सुनाना चाहिए, कि इस प्रकार का वाद विवाद चलता है, पहले तो चट खाते में आगे हैं, तुम बच्चों का तो बाप से लब है, तुम बाबा को याद करते हो, बस बाबा ही प्रान दान देने वाला है, नालज का दान ऐसा देते हैं, जो क्या से क्या बन जाते हैं, तो बाप पर लब रहना चाहिए, बाबा हमको ऐसी ऐसी नई बात सुन हम शिरी किशन को कितना याद करते हैं वह कुछ देता ही नहीं शिरी नरायन को याद करते हैं याद करने से कुछ होता है क्या हम तो कंगाल के कंगाल ही रह गए सही बात देपता है कितने सालमेंट थे अब सभी आर्टी फीशल चीजे हो गई है जिसका दाम नहीं उनका आज द काम हो गया है, वहाँ अनाज आदी के दाम की बात ही नहीं, सबको अपनी अपनी प्राप्ति आदी है, कोई अपरापत बस्तू नहीं, जिसके प्राप्ति की इच्छा रहे, बाबा कहते हैं, मैं तम्हारा बंडारा भरकूर कर देता हूं, तुमको ऐसी नौलज देता हूं, ज इंकम, नौलज ही सब कुछ है, इस पढ़ाई से तुम कितना उमुच बनते हो, पढ़ाई का भंडार है न, वह टीचर्स पढ़ाते हैं, उनसे अलब काल का सुख मिलता है, इस पढ़ाई से तुमको 21 जर्म का सुख मिलता है, तुम बच्चों को बहुत खुशी होनी एक तुक को गिराते ही आएं हैं, चड़ाने वाला है एक बाप, बेहत की पढ़ाई पढ़ाने वाले की बदले पढ़ने वाले का नाम डाल दिया है, दुनिया इन बातों को नहीं जानती, कहते हैं भगवानु बाच, पढ़ा कर गए, फिर उनका कोई शास्तर रहता नहीं, सत्युक में कोई शास्तर है नहीं, यह सब हैं भक्ती मारक के शास्तर, कितना बड़ा जाड है, भक्ती की यह अनेक टाल इटालियन ना हो तो जाड का ना भी ना रहे, यह सब धारना करने की बाते हैं, तुम धारना करते हो, पढ़ाने वाला तो पढ़ा कर गुम हो जाता है पढ़ने वाले आकर बिशफ के मालक बनते हैं कितनी नहीं बाते हैं एक भी बात कोई की बुद्धी में बैठती नहीं है स्टूडेंट भी तुम सब नंबर वार हो कोई पास होते, कोई फेल होते यह है बेहद का बड़ा इम्तिहान तुम जानते हो, हम अभी अच्छी तरे पढ़ेंगे तो कलब कलपांतर अच्छा पढ़ेंगे अच्छा पढ़ने वाले ही उच पद पाते हैं नंबर वार सब जाएंगे सारा कलास ट्रांसपर होता है नंबर वार जाकर बैठते हैं यह ज्ञान भी आत्मा में है, अच्छा बाबुरा संसकार आत्मा में है, शरीर तो मिट्टी है, आत्मा निरलेब हो नहीं सकती, सो परसेंट सतो परधान और सो परसेंट तमो परधान कौन है, यह भी तुम समझते हो, पहले तो गरीबों को ठाना पड़े, वह पहले आएंगे गुरुओं के भी अच्छे अच्छे अन्य शिश्य जब आएंगे तब उन सब की बुद्धी खुलेगी, देखेंगे यह तो हमारे ही पत्ते निकलते जाते हैं, यहां के जो होंगे वह तो निकल आएंगे, बाप आकर निया जार शुरू करते हैं, जो और और धर्मों में जाकर पड़े हैं, वह सब लोटेंगे, फिर भी अपने भारत में ही आएंगे, भारत वासी ही थे ना, हमारी डाल के जो हैं, वह सब आ जाएंगे, आगे चल कर तुम सब समझते जाएंगे, अब बाहर से सब को धक्का मिलता जाता है, जहां जहां बाहर वाले हैं, उनको पिचाड़ी में सब को अपने अपने धर्म में जाना होता है, आखिर सब अपने अपने घर तरफ भागेंगे, विलायत में कोई मरता है तो उनको भारत में ले आते हैं, क्योंकि भारत है first class पवित्र भुमी भारत में ही नहीय दुनिया थी इस समय इसको voiceless word नहीं कह सकते यह है विशष word इस लिए बिलाते हैं हेपतित पावन आओ आकर हमको पावन बनाओ दुनिया तो यहीं है प्रहन्तु इस समय दुनिया में कोई पावन तो है नहीं पावन आतमाई मूल बतन में है वह है ब्रह्म महतत्व सब पावन बनकर वहां जाएंगे फिर नमबर बार आएंगे पाठम जाने आदी सनातन देवी देपता धरम का यह foundation है फिर तीन ट्यूब निकलती है यह तो देपता धरम है यह कोई ट्यूब नहीं है पहले यह foundation फिर ती ट्यूब निकलती है मुख्य है चार धरम सबसे अच्छा धरम है यह ब्राह्मन धरम इनकी बहुत महिमा है हीरे जैसा तुम यहां बनते हो बाप तुम को यहां पढ़ाते हैं तो तुम कितने बड़े हो देपताओं से भी तुम ब्राह्मन बड़े नौलज फुल हो वंडर ह है ना हम जो नौलज लेते हैं में हमारे साँ चलती है फिर वहां नौलज को ही भूल जाते हैं तुम जानते हो पहले हम क्या पढ़ते थी अब हम क्या पढ़ते हैं आई सी एस बाले क्या पढ़ते हैं और बाद में क्या पढ़ते हैं फर्क तो है ना आगे चल कर तुम बहु जब पूरा होना होगा तब हम भी उस समय बाबा के घ्यान को धारन कर लेंगे फिर हमारा पाट स्वर्ग में शुरू हो जाएगा उनका पाट पूरा हो जाएगा बुद्धी में बहुत अच्छी धारना चाहिए सीमरन करते रहो बाप को याद करते रहो याद नहीं होगी तो काप पत पाएंगे बाप को याद करते करते शरीर का भान निकल जाएगा सन्यासी भी इस अवस्था का व्यास करते करते शरीर छोड़ देते हैं प्रेंटु उन्हों का रास्ता अलग है इसलिए उनको फिर जनम लेना पड़ता है फालवर्स समझते हैं बह ब्राम में लीन हो गया फिर बापिस आ नहीं सकता बाप समझाते हैं बापिस कोई भी जा नहीं सकते पिछाड़ी में सब एक्टर्स जब स्टेज पर आएंगे तब फिर घर जाएंगे वे है अद का विनाशी नाटक यह है वे है वे हद का विनाशी नाटक तुम अच्छी तरी समझा सकते हो यह ड्रामा जो मिसल चलता है वे तो फिर छोटे छोटे ड्रामा बनाते हैं, जूटी फिलम बनाते हैं, उनमें थोड़ी अच्छी बाते होती हैं, जैसे विश्नु अफ्तरन दिखाते हैं, ऐसे नहीं, उपर से कोई उतर आता है, लक्ष्मी नारायन पाढ़ बजाने आते हैं, बाकी उपर से कोई नहीं आ अब तुम बच्चों को बाप पढ़ाते हैं, तब ये बाते तुम सब समझ सकते हो, पहले तुम भी तुछ बुद्धी थे, जब बाप ने समझाया है, तब तुमारे कपाठ खुल गए है, इतना समय जो कुछ सुना, वह कोई काम का नहीं था, और ही गिरते गे, इसलिए तु आते हैं, फारम भराते हैं, तो मालू पड़े हमारे कुल का है, मूल बात है बाप को जाना, समझे की बरोबर कलब कलब बाप हमको पढ़ाते हैं, ये पूछना है, कब से पुवित्तर बने हो, जल्दी नहीं सुदर थे, घड़ी-घडी माया पकड़ लेती है, देखती है, क घोडे सवार महरती प्यादे आदी दिखाते हैं, तुम अब अपना यादगार देखते हो, जब तुम बन जाएंगे तो भक्ती उड़ जाएगी, तुम किसको माथा नहीं टेक सकते हो, तुम पूछेंगे यह कहांगे, इनकी वायोग्राफी बताओ, बाबा ने तुम बच्चों को नॉलजफुल बनाया है, तब तुम पूछते हो तो नशा रहना चाहिए, पास भी ओनर आठ होते हैं, यह बहुत बड़ा इम्तिहान है, हमारी आत्मा पुवित्तर बनी है, बैटरी भरेगी तब जब योग होगा, बाब से योग होगा तो सतो परधान बनेंगी, तमों परधान आत्मा बापिस नहीं जा सकती है, यह भी ड्रामा है, वहां दुख देने वाली कोई चीज नहीं है, गाएं भी सुन्दर हैं, शिरी अब यहां नहीं हैं, अभी तुम नौलजफूल बन गए हो, इस दुनिया को तुम तुछ समझते हो, इनका सारा किचला स्वाह होना है, फिर सारा किचला निकल सब स्वच बन जाएंगे, हम अपनी राजधानी में जाते हैं, उनका नाम है स्वरग, सुमते ही खुशी होती ह अच्छा, मीठे मीठे, सिगला दे बच्चों उप्रती, मात पिता, बाद दादा का याद, प्यार और गुड़ गोर ने, रुहादी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते, हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को शर्दा भरी, प्रेम भरी, नमस्ते, शुक पुनानी दुनिया को सुधारने के लिए स्वम को सुधारना है अपनी बुद्धी को बाग की याद से रिफाइन बनाना है नमबर दो आपस में रूरिहान करनी है बाद भी बाद नहीं नौलज का दान दे सरव का बंडारा भरपूर करना है वरदान सत गुरु परमपिता पर सबमान की सीट पर सितित हो शक्तियों को आडर परमान चलाने वाले विशाल बुद्धी भाव अपनी विशाल बुद्धी दवारा सरव शक्तियों रूपी सेवा धारियों को समय पर कारिय में लगाओ जो भी टाइटल डारेक्ट परमात्मा दवारा मिले हुए है उसके अनुवब होगी आपके आडर के इंतजार में होगी तो वर्दान और वर्शे को कारिय में लगाओ मालिक बण योग युग्त बण युग्ती युग्त सेवा सेवा धारियों से लो तो सदाराजी रहेंगे बार बार अर्जे नहीं डालेंगे सलोगन कोई भी कारिया शुरू करने के पहले विशेश ये स्मृति इमर्ज करो कि सफलता मुझ स्रिष्ट ब्राह्मन आत्मा का जनम सिद्ध अधिकार है ओव शान्ति